तो मैं हूं ब्रजभूषण दुबे और आज पहुंच गया हूं RAVISH KUMAR के गांव। RAVISH KUMAR का नाम सभी जानते हैं, पूरे देश के लोग जानते हैं, एनडीटीवी के नाम से जानते हैं और स्वतः एक ऐसे पत्रकार के रूप में जानते हैं जो बेबाक टिप्पणी करने के लिए विख्यात हैं और लोग हजारों गालियां भी सुनते हैं रोज। कोई दिन ऐसा बाकी नहीं जिस दिन रवीश के खाते में हजारों गालियां न जाएं। RAVISH KUMAR जी यहीं पैदा हुए, उनके पैतृक आवास पर हम हैं। चार भाई थे और चारों लोग यहीं पैदा हुए, नौकरी पेशा और ऐसे अपने अपने कर्म क्षेत्र में लोग लग गए। यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ कोई घर पर रहता नहीं है, बिजली का मीटर लगा हुआ है और यह बरामदा है, कुछ बच्चे इसमें सोए हुए हैं। कारण यह है कि इस परिवार में कोई है नहीं, देख रेख करने वाले लोग हैं और वह इस मकान का यूज करते हैं। भीतर दिखा देता हूं, सामान्य सा, जिसमें रवीश पले बढ़े और यहीं रह करके खाना खाए। जहां पगडंडी थी, जहां के लिए कोई रास्ता नहीं था। यह उनकी माताजी हैं और यह उनके पिताजी हैं, बाबा जी हैं उनके, और यह दादी हैं।
नहीं नहीं, बाबा जी हैं। जी।
अच्छा, यह दादी हैं। और कलाम साहब के साथ है रवीश जी का यहाँ एक फोटो किसी तरह से लगा हुआ है, इसे आप देख रहे हैं। तो चलिए, हमने घर दिखाया, बाहर चलता हूं और कुछ लोगों से जानने का प्रयास करता हूं कि रवीश के बारे में लोग कितना जानते हैं और यहाँ किस प्रकार की धारणा उनके बारे में है। किसकी शादी का फोटो है बेटा?
शायद वो ब्रजेश पांडे शायद
चलिए, उनके भाई की शादी का फोटो होगा।
उनके पिताजी हैं और।
आगे हम बढ़ते हैं। गंडक नदी यहाँ है। गंडक नदी के किनारे एक गांव में जहां पैदा हुए वहां जाने का रास्ता भी नहीं था। आज भी जूनियर हाई स्कूल तक की शिक्षा यहाँ के लोग प्राप्त करते हैं, क्योंकि और कोई विद्यालय है नहीं। बाहर कई लोग हैं, मैं उन लोगों से जानने का प्रयास करता हूं। यह एक पीपल का वृक्ष है। रवीश जब पैदा हुए थे तब भी यह पीपल का वृक्ष था। और आगे कुछ खेती वेती का सामान रखा हुआ है। उधर बैलगाड़ी भी आपको दिख रहा है, उसे भी आप देख रहे हैं। अब मैं चलता हूं, कुछ लोग यहाँ इकट्ठा हो गए हैं। या बहुत पहले टेलीफोन लगता था, जो वो वाला टेलीफोन होता था, ऐसे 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 चोंगा लगा करके। यहाँ एक चबूतरा बना हुआ है जहां लोग बैठे हुए हैं। मैं उन लोगों से बात करता हूं।
भाई ब्रजभूषण दुबे हमारा नाम है और गाजीपुर से आया हूं। यह RAVISH KUMAR जी का घर है, उनके पिताजी का, दादा का।
जी जी जी
अच्छा, तो कैसा आपका गांव है? एक पुरस्कार अभी उनको मिला था रेमन मैग्सेसे, एशिया का नोबेल पुरस्कार है, तो कुछ आप लोग जानते हैं उस बारे में?
जी जी
मिला था तो नहीं जानते हैं। आप तो जानते होंगे कुछ।
जी जी, हम लोग जानते हैं,
कैसे पेपर के माध्यम से जाने, कैसे जाने?
टीवी के माध्यम से जाने, पेपर के माध्यम से जाने।
अच्छा, पेपर तो छापा नहीं था, इतना छोटे से टुकड़े में रहा होगा।
जी जी, उसी पेपरे के माध्यम से हम लोग को
इतना जैसे कैसे निगाह पड़ी, इतने में था, इतने में कोई बड़ा समाचार तो था नहीं।
जी हम लोग
आप क्यों जमीन पर बैठे हैं? तो कुर्सी नहीं है क्या? बैठिए आप।
ना
क्या अभी भी यह सब परंपरा बरकरार है क्या गांव में कि जैसे ये लोग बैठेंगे ऐसे ही?
जी, ऐसी परंपरा नहीं है, लेकिन ये लोग बराबर हम लोग के समक्ष आकर के ये लोग भरसक कदर करते हैं, सम्मान करते हैं।
हे भगवान, अरे पुरानी उम्र के हैं तो
लेकिन लोग हाँ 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 हाँ, लेकिन ये लोग बैठ गए हैं।
चलिए, अब हम तो नहीं बैठेंगे, हम तो खड़ा होकर ही बात करेंगे। तो चलिए, कुल मिलाकर के हर जात के लोग हैं यहाँ, मुस्लिम लोग भी हैं और सवर्ण भी हैं, बैकवर्ड भी हैं, अति दलित भी हैं।
जी जी जी, हर जाति के लोग। हाँ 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 जी जी
तो जब पता लगा तो गांव के लोगों ने कुछ किया हुआ, कुछ ढोल मजीरा कुछ नहीं बजा?
जी ना, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। मिठाई उठाई हम लोग कुछ बांटे उसमें।
अच्छा, कुछ बांटे, लड्डू वड्डू बांट दिए।
हाँ हाँ, मिठाई उठाई हम लोग बांटे। हाँ, मिठाई उठाई हम लोग
अच्छा, आप लोग जानते हैं भैया RAVISH KUMAR कौन है?
बोलो बोलो।
हैं? क्या बताओ आज आप क्या जानते हो कौन है?
बोलना तो।
हीरो है ना, जैसे सिनेमा में काम करते हैं ना?
नहीं काम करते हैं, सिनेमा में काम नहीं, न्यूज में काम करते हैं।
हाँ, अच्छा, न्यूज में काम करते हैं।
जी।
अच्छा
बलराम पांडे का बेटा है RAVISH KUMAR पांडे।
अच्छा, उनके पिताजी बलराम पांडे जो अब नहीं रहे, माताजी उनकी हैं जो पटना में रहती हैं। आप बताओ जा, क्या नाम बा आपका?
हाँ, मोहम्मद सदीक अंसारी जी।
मोहम्मद सदीक अंसारी। तो उनको देखे हैं रवीश को जो बलराम?
यही जानका तो जन्म उनका है तो हम नहीं देखते हैं, बगल वाला आदमी है।
अच्छा, आते हैं तो आप लोगों से बातचीत करते हैं क्या, अकड़ के रहते हैं ऐसे?
नहीं नहीं, बहुत रईस आदमी है, बहुत अच्छे से लगे से हमको कदर करते हैं।
हाँ, अच्छा, हाँ हाँ हाँ,
जैसे आप लोग किए हैं वैसे ही आता है घर पर, तो हम सब तो खूब सब लोग से मिलजुल कर रहते हैं।
मिलजुल के रहते हैं, अच्छे हैं।
हाँ, अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं।
अच्छा, उनको एक पुरस्कार मिला है बहुत बड़ा, पता है कुछ?
हाँ, अब तो हम तो बानी तो कैसे हम पढ़ल लिखल, मगर हमनी के बहुत कदर करीले यहाँ।
मतलब हाँ हाँ हाँ
आ सब कुछ जो आदमी बारे तो है, देखिए नहीं घर वाला लोग तब वो कितना लोग घेर के बा यहाँ।
हाँ, देखिए कहीं ना कहीं ये लोग अच्छे लोग हैं, तभी घर द्वार सब छोड़ करके। और इसमें देख रहे हैं बकरी, और इसमें देखिए उधर भी पीपल के पास बकरियों का झुंड है। और ये लोग किसान भी रहे हैं, वह बैलगाड़ी आप देख रहे हैं उधर भी, तो इधर बैलों के लिए, पशुओं के लिए रहा होगा। काफी रईस परिवार रहा है। आपका शुभ नाम?
रामेश्वर तिवारी।
रामेश्वर तिवारी। तो यहाँ तिवारी भी हैं, पांडे भी हैं, और क्या है?
सब है। मिश्रा मिसेस सुकुल जी हैं, द्विवेदी है,
वाह गजब, आप लोग एकदम छाए हुए हैं। तो चलिए, हमारा प्रश्न थोड़ा अटपटा हो रहा है। तो दुबे भी हैं, मिसिर भी हैं, तिवारी भी हैं, पांडे भी हैं, तो ये सब क्या गड्ढमंड है, कुछ समझाइए हमको, हमारे समझ में कम आ रहा है।
सब कोई जैसे पहले से आ रहा है वैसे ही है। तो
अच्छा, पहले से आ रहा है। तो पंडित जी लोग भी हैं, राय साहब लोग भी हैं।
हाँ,
तो रवीश जी किस में आते हैं?
पंडित जी में आते हैं ना।
अच्छा, ये पंडित जी में आते हैं, राय साहब में नहीं आते हैं। अच्छा चलिए भैया, अभी हाला हम हल्की बात कर रहे हैं, हम लोगों को इंसानियत की बात ही करनी चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं। भैया चलिए, आप भी, शुभ नाम आपका?
जी अरविंद कुमार द्विवेदी।
अच्छा, अरविंद कुमार। वाह, इधर पांडे, द्विवेदी, तिवारी, मिसिर, क्या गांव है, मानना पड़ेगा आप लोगों को।
जी सर।
तो चलिए, दुबे को द्विवेदी भी मिल गए, अच्छा है। तो कुछ आप लोग नहीं किए, जैसे रवीश जी को नोबेल पुरस्कार मिला, एशिया का सबसे बड़ा पुरस्कार।
वही परिवार का लोग रहता तो कुछ ना कुछ तो होता, लेकिन हम लोग गांव वाले मिठाई ही हम लोग के लिए बहुत काफी हो गया।
चलिए, मिठाई ही बहुत काफी। आप भी पढ़ाई करते हैं?
जी।
अच्छा, बताइए क्या नाम है आपका?
अंकित कुमार पांडे।
वाह जियो शेर। तो अंकित, रवीश को कौन सा पुरस्कार मिला है,
एशिया का सबसे बड़ा पुरस्कार मिला।
क्या बोलते हैं उसको? रेमन मैग्सेसे। चलिए, हम आपका सहयोग कर देते हैं। तो गांव में कुछ हलचल नहीं हुई कि जैसे कुछ किया जाए, कुछ हमारे गांव के बेटे को इतना बड़ा पुरस्कार मिला है?
जी, इन लोग सब कोई मिल के मिठाई खिलाए खिलाए लोग।
अच्छा
और उसके बाद इनके घर पे यहाँ पे कोई नहीं था, जिसकी वजह से कोई पार्टी कोई फंक्शन नहीं हुआ।
अच्छा, आते जाते हैं लोग कभी कभार।
हमेशा आते जाते हैं पर्व त्योहार।
चलिए भैया, एक और बात बताते हैं। आपका क्या नाम है?
राजा अंसारी।
राजा अंसारी। कैसे देश चलेगा? राजा बैठेगा जमीन पर और प्रजा बैठेगी कुर्सी पर, यह कैसे चलेगा?
आजा सरदार।
राजा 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 नाम के हैं आप? राजा आप नाम के हैं।
हाँ।
हाँ, ये है भैया अजीब। कुर्सी दीजिए, ले आओ एक कुर्सी ले आओ, आप बैठिए इस पर। चलिए, इसको मैं तोड़ता हूं, बैठिए
ना ना बैठबे कर तो कमी
बैठिए। कमी कहाँ है? नीचे इतना कुर्सी है ये लोग।
नीचे आप लोगों के लिए रखा गया था।
तो अच्छा ही बताइए, हाँ आप लोग ताजिया निकालते हैं और ईद उद में लोग आते जाते हैं?
हाँ।
अच्छा, कि मुंह देख करके कह रहे हैं।
ना एकदम ना।
अच्छा अच्छा, उनके लड़के बलराम पांडे के लड़के वो लोग आते जाते हैं लोग ईद उद में कुछ ऐसा त्योहार आता है तो?
ना एकदम बढ़िया से आते हैं, हमने खातिर भाव करते हैं।
देखिए अच्छा है, यहाँ कम से कम बिना बुलाए इतने लोग हैं और सब में अच्छा भाव है, इतना तो मानना पड़ेगा। एक बात बता रहा हूं, हमारे साथ और भी कई लोग जुड़ गए हैं। हमारे साथ दीपक हैं। दीपक यहाँ के स्थानीय निवासी हैं और पढ़े लिखे छात्र हैं, ब्रिलियंट स्कॉलर हैं। दीपक, क्या लगता है जैसे रेमन मैग्सेसे मिला तो आप तो यहाँ से कुछ दूरी पर आपका घर है, कुछ हलचल हुई कहीं कुछ?
हलचल तो देखने को मिला पूरे भारत के साथ साथ पूरे बिहार और मेरा चंपारण गौरवान्वित हुआ, ये मिला तो।
लेकिन कुछ किया नहीं लोगों ने।
लोगों ने नहीं किया। एक्चुअली होता क्या है कि जब परिवार के लोग रहते हैं घर पे तो उनके साथ मिलजुल के खुशियाँ कुछ ज्यादा।
नहीं नहीं, चलिए परिवार नहीं, क्या लोग डरे हुए हैं क्या? क्या इसलिए कि रवीश कुछ हमेशा इस तरह का न्यूज करते रहते हैं जो एंटी गवर्नमेंट होता है, तो क्या लोगों के ऊपर वर्तमान सरकार का इतना चढ़ गया है, लोग भयाक्रांत हैं? क्या है कि लोग अपने गांव के लाल के लिए, अपने शहर के बेटे के लिए कुछ किया भी नहीं?
मेरे व्यक्तिगत विचार से मुझे ये प्रतीत होता है कि लोग डरे हुए नहीं हैं किसी भी चीज़ से, क्योंकि RAVISH KUMAR ji जो हैं वो एक अच्छे पत्रकार हैं और सब चीज़ों पे, कोई भी राजनीतिक पार्टी कोई भी हो, उनके गलत कार्यों पे कुठारा प्रहार करते हैं और किसी के व्यक्तिगत किसी के ऊपर टिप्पणी नहीं करते हैं और सब चीज़ सार्वजनिक रूप से बात करते हैं, स्वतंत्र पत्रकारिता करते हैं, जिसकी वजह से कुछ लोग जी
हाँ, आप भी यूट्यूबर हैं, कोई वीडियो वीडियो डाला आपने? डालेंगे अभी?
अभी डालेंगे, डाला नहीं है, आपका सहयोग मिलेगा तो फिर।
अच्छा चलिए, एक यूट्यूबर और हमारे साथ जुड़ गए हैं, आइए अपना शुभ नाम बताइए।
प्रिंस कुमार तिवारी।
तो प्रिंस, क्या लग रहा है आपको, ऐसे ही मेहनत करके गांव की गंडक नदी से, गांव की पगडंडी से, जहां रास्ता न हो, ऐसे चल करके जाएगा, पूरा देश उसको जानेगा, गांव उसको नहीं पहचानेगा। क्या लग रहा है?
गांव पहचानेगा सर पूरा।
पहचानेगा, आज नहीं कल पहचानेगा।
जी जी जी, गांव तो पहचानता ही।
तो आप भी यूट्यूबर हैं, किस नाम से चैनल आता है,
जी। Prince Tiwari tech.
किस तरह का वीडियो? फिर से तेज बोलिए, कोई सुनेगा नहीं।
Prince Tiwari tech.
Tech take Take.
Tech TCH। जी।
तो किस तरह का वीडियो बनाते हैं?
अर्निंग से रिलेटेड।
तो इस पर नहीं बनाएंगे RAVISH KUMAR ji पर?
नहीं, अभी नहीं बना।
अभी नहीं बनाएंगे, नहीं बनाना भी नहीं चाहिए, नहीं क्या पता ऊपर वाला और वो लोग देख लेंगे तो फिर बड़ी दुर्गत हो जाएगी।
जी जी जी।
यह है भैया, बता रहा हूं, जिस चंपारण में बापू आए, महात्मा गांधी को बुलाया गया, किसान प्रताड़ित किए जाते थे, नील की खेती होती थी, नील की खेती की अनिवार्यता थी, और शुक्ला जी यहां बुलाए। क्या नाम था उनका?
राजकुमार।
राजकुमार शुक्ला। आप जानते हैं राजकुमार शुक्ला को?
ना, हमारा उतना ख्याल नहीं।
अच्छा, वो बोलौले रहना गांधी जी के। हाँ, तो गांधी जी आल, गांधी जी आल ही पता है ना? हाँ, तो जिस माटी ने गांधी को बुलाया और गांधी ने अपनी कर्मस्थली इसे बनाया, विश्व का विशेषांक बना, उस माटी ने एक ऐसे पत्रकार को जो जमीनी स्तर से निकल करके राष्ट्रीय और इंटरनेशनल स्तर तक गया, उसको पूछा नहीं लोगों ने, उस विद्यालय ने भी सम्मानित नहीं किया।
यह है एक स्याह पक्ष। क्या माना कि बहुत चीजें गले से नीचे नहीं उतर रही होंगी RAVISH KUMAR की। यह भी हो सकता है कि भैया हमको अच्छा नहीं लग रहा है, ये बार बार केंद्र सरकार की खिलाफत कर रहा है, लेकिन है तो अपना, और हर बात तो खराब नहीं कहेगा, तो फिर लोग खामोश कैसे हैं?
हाँ, ये है अपना है ना, ना कुछ नहीं।
ऐसी ऐसी क्रांतिकारी धरती जो जिसने राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में उत्कृष्ट भूमिका निभाई, उच्चतम भूमिका निभाई, आदर्श पक्ष का प्रस्तुतिकरण किया, जिस चंपारण को सभी जानते हैं, उस चंपारण ने RAVISH KUMAR के लिए प्रशंसा के दो शब्द नहीं बोला। हाँ मैं भैया, गांव कौन सा है?
जितवारपुर।
जितवारपुर।
हाँ हाँ
आप तो एकदम योगी भेष में हैं, तो आप योगी हैं कि मोदी हैं?
जी जी। नहीं, मोदी नहीं है, जोगी है।
जोगी हैं।
हाँ हाँ, जोगी है।
ये कैसे हो गया जोगी मोदी ये कहीं है?
गृहस्थ आश्रम में तो जोगी का निर्वाह होता है। गृहस्थ आश्रम में भी रहकर के भगवान और
अच्छा, क्या बात है, जय हो जय हो जय हो। यूपी वाले योगी नहीं है,
नहीं, वाले जोगी नहीं है, गृहस्थ आश्रम के जोगी है और आचार्य है, पंडित है, इसलिए मोदी नहीं है, गृहस्थ आश्रम की जोगी है।
क्या बात है, क्या। अच्छा अच्छा, रवीश जी वाले पंडित जी हैं आप, मतलब इनके।
हाँ हाँ, उनके पंडित हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये सब लोग वही हैं कि? अच्छा चलिए, इधर इधर कुछ।
और इनकी बात जो सर कह रहे थे, इनकी प्रशंसा की बात हम एक काम के लिए डीएसपी साहब के पास गए थे, अपने थाना में, गोविंद थाना प्रभारी के पास।
हाँ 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 हाँ
तो 2-4 दिन के बाद ही जब ये न्यूज मिला सब किसी को,
हाँ,
तो थाना प्रभारी से लेकर के पुलिस ऑफिस तक ले जितनी खुशी की माहौल वहां पर थी, ये हम लोग उस समय देखे वहां पर, मैं केस को लेकर के गए थे वहां पर।
वो लोग खुश थे, लेकिन लोग ऐसे हैं कि हलचल नहीं हो रही है।
हाँ हाँ, कोई हलचल हुई नहीं हो रही।
गांव का नाम क्या है सर?
जितवारपुर।
जितवारपुर।
हाँ हाँ,
जितवारपुर के हारे हुए लोग रवीश के रमन मैग्सेसे मिलने पर कोई हलचल नहीं हुई। इसको किया क्या बन रहा है बाबू? घोड़ा है, ये दौड़ेगा? अच्छा, ये कहाँ कहाँ दौड़ेगा?
पर मुहर्रम के नाम पर कल मुहर्रम है।
अच्छा, कल मुहर्रम है।
हाँ, वहाँ इन्हीं के घर पर, इन्हीं के कैंपस में वहाँ मुहर्रम का एक ताजिया भी बन रहा है।
तजिया बन रहा है।
अच्छा देखिए, अभी यहाँ एक ताजिया का निर्माण हो रहा है भीतर, मुहर्रम का त्योहार कल है। तो चलिए, सुखद अनुभूति हो रही है रवीश जी के घर आकर के। यहाँ एक आंवले का वृक्ष है जहाँ कार्तिक महीने में आप लोग खाते पीते होंगे ना?
जी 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 जी, हाँ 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 हाँ, कार्तिक महीना में आंवला के वृक्ष के नीचे सब कोई खाता नहीं।
अच्छा, यहाँ बनता है। और धन्यवाद दोस्तों, मैं हूं Brajbhushan Dubey, YouTube channel Brajbhushan Markandeya से। और नहीं दिखा दिया यहां से हो गया। धन्यवाद सभी को, विनम्र भाव से ब्रजभूषण दुबे का सादर नमस्कार।
NATIONAL DASTAK को देखने वालों से अपील है कि वह NATIONAL DASTAK के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें।